10 जून 1970 BBC ने भारत की बुरी छवि दिखाते हुए एक फिल्म ब्रॉडकास्ट की। 23 जून 1970 BBC ने भारत विरोधी एक और फिल्म ब्रॉडकास्ट की। अब आती है तारीख 1 जुलाई 1970। ब्रिटेन में भारतीय दूतावास ने BBC और ब्रिटेन के विदेश विभाग को ऐसी फिल्में प्रदर्शित न करने के लिए एक चिट्ठी लिखी। इसके बाद आती है तारीख 29 जुलाई 1970। Congress की तत्कालीन प्रधानमंत्री Indira Gandhi के आदेश पर BBC को भारत से बाहर निकाल दिया गया। अब सीधे आते हैं जनवरी 2023। BBC ने फिर से भारत विरोधी documentary ब्रॉडकास्ट की। भारत सरकार ने BBC को नहीं बल्कि सिर्फ documentary को प्रतिबंधित कर दिया। Congress पार्टी ने इसे अघोषित आपातकाल घोषित कर दिया। नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत का सबसे विश्वसनीय अल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल और मैं चमन मिश्रा आपको बताऊंगा कि कैसे BBC documentary मामले पर Congress ने स्वयं को एक्सपोज कर लिया है। BBC ने भारत विरोधी एक दो पार्ट की documentary बनाई है जिसका नाम दिया गया है इंडिया the Modi question. इस documentary के दोनों पार्ट में सिर्फ एक एजेंडा लेकर BBC चली, मोदी को मुस्लिमों का दुश्मन साबित करना, मोदी को मुस्लिमों का विरोधी साबित करना, मोदी के शासन में मुस्लिमों पर बहुत अत्याचार हो रहे हैं साबित करना। पूरी documentary आप देख लीजिए, बेहतरीन कैमरा वर्क, बेहतरीन स्टोरी टेलिंग स्टाइल, बेहतरीन निर्देशन, बेहतरीन एक्टिंग, बेहतरीन स्क्रिप्ट, बेहतरीन साउंड इंजीनियरिंग, बेहतरीन बैकग्राउंड स्कोर। इस पूरी documentary में यदि किसी भी चीज की कमी है तो फैक्ट्स की, तथ्यों की। यह एक फिक्शनल फिल्म प्रतीत होती है जिसका पूरा एजेंडा मोदी विरोध प्रतीत होता है। तो जो होना था वही हुआ। सरकार ने documentary को प्रतिबंधित कर दिया, documentary के लिंक वाले ट्वीट्स को हटा दिया, Youtube से documentary हटा दी गई। लेकिन तभी दृश्य में विपक्षी पार्टियों की एंट्री होती है और भारतीय राजनीति के वर्तमान स्तर की तस्वीर साफ होने लगती है। विपक्ष एक सुर में documentary पर लगाए गए प्रतिबंध का विरोध करने लगता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बजाय BBC पर विश्वास करके मोदी को कोसने लगता है, भाजपा को कोसने लगता है। टीएमसी की महुआ मोइत्रा ट्वीट पर ट्वीट करने लगती हैं, documentary का लिंक शेयर करने लगती हैं। टीएमसी के इस सांसद डेरेक ओब्रायन भी यही करते हैं, documentary पर प्रतिबंध के विरोध में सेंसरशिप का राग अलापने लगते हैं। लेकिन इसके बाद जो होता है वो अद्भुत है। ब्रज में एक कहावत है, सूप तो सूप छलनी भी बोले जिसमें 72 छेद। अर्थात टीएमसी कभी केंद्र की सत्ता में नहीं रही, वो एक क्षेत्रीय पार्टी है, वो तो अपनी राजनीति के लिए विरोध के लिए विरोध कर भी सकते हैं, लेकिन Congress पार्टी कैसे विरोध कर सकती है? उसने तो स्वयं आपातकाल लगाने में कभी कोई कमी नहीं की। देश में घोषित तौर पर आपातकाल लगाने की बात हो या फिर मीडिया सेंसरशिप की, Congress पार्टी को मौलिक अधिकार ही नहीं है सेंसरशिप पर बोलने का, लेकिन वो सबसे ज्यादा उछल रहे हैं। Congress के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश का यह बयान देखिए।
और आज हमारे देश में जो एक अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी है, जो पॉलिटिकल तानाशाही है, सेंसरशिप है, आप जानते हैं किसका मैं जिक्र कर रहा हूं। पिछले 24 घंटे में आपने देखा है किस तरीके से मीडिया पर सेंसरशिप लगाया जा रहा है। ये सब बिल्कुल ये साफ है कि हमारे देश में अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी है और एक ही व्यक्ति का शासन, एक ही व्यक्ति की हुकूमत चल रही है।
जयराम रमेश BBC की documentary पर प्रतिबंध को अघोषित आपातकाल बता रहे हैं, लेकिन जयराम रमेश भूल जाते हैं कि इन्हीं की पार्टी की प्रधानमंत्री यानी Indira Gandhi ने 1970 में BBC के दिल्ली ऑफिस पर ताला जड़वा दिया था। बोरिया बिस्तरा पैक कराकर इसी BBC को दिल्ली से भगा दिया था। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि BBC उस वक्त भी वही कर रहा था जो आज कर रहा है, भारत विरोधी documentary या फिर फिल्में बनाकर रिलीज कर रहा था। भारत को लेकर उसके कवरेज में साम्राज्यवाद की बू आती थी। आज भी BBC वही तो कर रहा है। उसकी documentary में साम्राज्यवाद का घमंड स्पष्ट दिखता है। भारत की न्यायिक व्यवस्था ने जिस शख्स को क्लीन चिट दे दी, आप उसे दोषी साबित करने पर तुले हो। अर्थात आप कह रहे हो कि आपके न्यायालय जांच नहीं कर पाते, आपकी एजेंसियां जांच करने योग्य नहीं है, हमें देखो हमने जांच की है। यह स्वयं को श्रेष्ठ दिखाने के सिवाय कुछ भी नहीं है। लेकिन इस बार Congress पार्टी उस BBC का विरोध नहीं कर रही, बल्कि उस documentary पर जो प्रतिबंध लगाया गया है उसका विरोध कर रही है। और यही क्यों, अपनी स्क्रीन पर आ रही इस तस्वीर को देखिए। 14 अगस्त 1975 को Congress के सांसदों ने मिलकर एक बयान जारी किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि BBC भारत को बदनाम करने और उसकी छवि को गलत तरीके से प्रस्तुत करने का एक भी मौका नहीं छोड़ती। BBC भारत विरोधी रिपोर्ट्स करती है, इसलिए सरकार को BBC को कभी भी भारत भूमि पर कदम नहीं रखने देना चाहिए। यह बयान कांग्रेसी सांसदों का है। आज जब उसी BBC की एक भारत विरोधी documentary पर भारत सरकार ने कार्रवाई की तो Congress पार्टी को यह घोषित आपातकाल क्यों लग रहा है? अंत में बस इतना ही कहूंगा कि Congress पार्टी को पत्थर फेंकने से पहले समझना चाहिए कि उनकी पार्टी की एक एक ईंट शीशे की बनी है। और जहां तक आपातकाल की बात है तो पूरा भारत जानता है कि किस पार्टी के प्रधानमंत्री ने मीडिया घरानों की बिजली कटवा दी थी जिससे कि अखबार छप ही न पाए। पूरा भारत जानता है कि किस प्रधानमंत्री ने लोगों को जेल में ठूंस दिया था, किस प्रधानमंत्री ने भारत के लोकतंत्र को बेड़ियों में जकड़ दिया था, किस प्रधानमंत्री ने देश के दिग्गज नेताओं को आधी रात को उठाकर जेल में डलवा दिया था। पूरा भारत जानता है। ऐसे में Congress के मुंह से अघोषित आपातकाल का राग बहुत हास्यास्पद प्रतीत होता है।